नमस्कार दोस्तों, Edusat के नेटवर्क में आपका स्वागत है। हमारे आज के व्याख्यान का विषय है Kosh Nirman Ki Prakriya. और दोस्तों, इस आ, हमारे कार्यक्रम के लिए हमारे साथ जुड़े हैं subject expert doctor Harish Kumar Sethi, assistant professor, school of translation studies and training, Indira Gandhi national open university, New Delhi. तो इसी के साथ मैं सर का स्वागत करना चाहूँगी हमारे स्टूडियो में। सर, आने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद उर्वशी जी। आ, अपने पिछले व्याख्यान में आ, हमने चर्चा की थी कि कोश और कोश विज्ञान क्या है। उस समय बातचीत करते हुए ये बताया था कि कोश शब्द जो है मूर्धन्य और तालव्य शाह से लिखने की पहले परंपरा रही है, लेकिन अब तालव्य शाह वाला को शब्द जो है ये डिक्शनरी के संदर्भ में इस्तेमाल में लाया जाता है। कोश शब्द के लिए अंग्रेजी में जो है डिक्शनरी के अलावा लेक्सिकॉन, ग्लॉसरी, वोकेबलरी या थिसॉरस जैसे शब्द भी जो है हमें मिलते हैं, लेकिन इनमें कहीं-कहीं अंतर भी है। इस पर भी हम बातचीत कर चुके हैं। कोश के संबंध में जो है संक्षेप में हम ये कह सकते हैं कि शब्दों का वह संग्रह जिसमें शब्दों के प्रचलित और शुद्ध रूप, व्युत्पत्ति, अर्थ, पर्याय, विलोम, उच्चारण आदि क्रम व्यवस्थित रूप में दिए हुए हों तो वह जो है कोश कहलाता है। इसके साथ ही हमने ग्लॉसरी और डिक्शनरी में अंतर भी स्पष्ट किया था और यह भी चर्चा की थी कि क्या कोश निर्माण का काम जो है मौलिक कार्य है या नहीं। हालांकि यह ठीक है कि सृजनात्मक साहित्य और विशेष रूप से काव्य सृजन की भांति हम ये कह सकते हैं कि कोश निर्माण जो है कलात्मक कार्य नहीं है, लेकिन अगर हम मौलिकता के स्तर पर देखें तो इसमें मौलिकता दिखाने और विवेक बुद्धि का इस्तेमाल करने की जो है पर्याप्त स्थिति और संभावनाएं रहती हैं। एक चर्चा ये भी की थी कि क्या कोश विज्ञान है अथवा कला। इस पर विचार करते हुए हम इस नतीजे पर पहुंचे थे कि कोश विज्ञान है, कला नहीं है। और इसके साथ ही हमने कोशों के कार्यों पर भी विचार किया था कि कोश जो है का क्या महत्व है और किस तरह से किस संदर्भ में उसको इस्तेमाल में लाया जाता है, उसके कौन-कौन से कार्य हैं। इसके साथ हमने यह भी आपसे बातचीत की थी कि कोश विज्ञान अर्थात लेक्सिकोग्राफी क्या है और लेक्सिकोलॉजी अर्थात शब्दार्थ विज्ञान जो है क्या है। जब हम कोश विज्ञान की चर्चा कर रहे थे तो आपको ये बताया था कि इसके लिए कोश रचना शब्द जैसा भी प्रयोग किया है रामचंद्र वर्मा जी ने। और कोश विज्ञान को अगर हम परिभाषित करना चाहें तो ये कह सकते हैं कि कोश विज्ञान शब्दकोश निर्माण पद्धति का विज्ञान है।
जब इन दोनों संदर्भों में बात की तो हमने यह भी स्पष्ट किया था कि इन दोनों में अंतर क्या है। अंतर के आयाम हम कुछ एक जो है संक्षेप में यहाँ बात करना चाहेंगे। इसे हम ये कह सकते हैं कि कोश विज्ञान जहाँ व्यवहार से जुड़ा हुआ है, वहीं शब्दार्थ विज्ञान सिद्धांत पक्ष से जुड़ा हुआ है, क्योंकि इसमें शब्दों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। इसके साथ ही दोनों में अंतर का एक पक्ष यह भी है कि कोश विज्ञान में शब्द को स्वतंत्र इकाई के रूप में माना जाता है और उसका उसी आधार पर अध्ययन किया जाता है, जबकि शब्दार्थ विज्ञान में हम देखते हैं कि शब्दार्थ विज्ञान एक ऐसी व्यवस्था के अंतर्गत जो है इसको अध्ययन किया जाता है शब्दों को व्यवस्थित तरीके से। वहीं हम ये भी देखते हैं कि कोश विज्ञान में कहीं ना कहीं कोशकार का पक्ष, निजी पक्ष भी शामिल हो जाता है, व्यक्तिनिष्ठता जो है आ जाती है, लेकिन शब्दार्थ विज्ञान जो है वस्तुनिष्ठ रूप बनाए हुए रहता है। और हमने अपने पिछले व्याख्यान में कोशों के प्रकार पर भी बातचीत की थी। कोशों के प्रकारों का संक्षेप में बताते हुए कहा था कि कोश हमें उपभाषा कोश या जिसे हम ये कह सकते हैं बोली कोश, इसके अलावा अपभाषा या भदेस भाषा कोश के रूप में भी मिलते हैं। पारिभाषिक शब्द संग्रह और पारिभाषिक परिभाषा कोश भी जो है बने हुए हैं। वहीं समांतर कोश या थिसॉरस और पर्याय विपर्याय कोश, कथा पुराण मिथक कोश, उच्चारण कोश, सूक्ति उद्धरण कोश, साहित्य कोश या लोकोक्ति मुहावरा कोश जैसे हमें कोश उपलब्ध होते हैं। इसके अलावा हम देखते हैं कि हमें कंप्यूटर कोश और ऑनलाइन कोश जैसे भी सुविधाएं उपलब्ध हैं। अब हम आज के अपने व्याख्यान में जो है Kosh Nirman Ki Prakriya पर विचार करेंगे और इस पर बातचीत करते हुए ये बताया जाएगा कि चूंकि कोश जो है विज्ञान है, तो इसमें विज्ञान की भांति ही व्यवस्थित तरीके से अध्ययन किया जाए तो कोश निर्माण का कार्य बहुत अच्छी तरह से हो सकता है। जब हम Kosh Nirman Ki Prakriya पर विचार करते हैं तो सबसे पहले हमारा जहन में यही प्रश्न उठता है कि कोश निर्माण की आवश्यकता क्या है। जब हम इसकी आवश्यकता को महसूस करते हैं तो हमें ये लगता है कि शब्द की महत्ता स्थापित करने में कोश जो है विशिष्ट भूमिका निभाता है। शब्द को पूर्ण और विस्तृत जानकारी देने में शब्द प्रयोग कौशल में जो है इससे हमें सिद्धस्तता की प्राप्ति होती है। इसके साथ ही भाषा संबंधी बौद्धिक विकास में भी कोश जो है सहायक सिद्ध होता है। वहीं विषय और ज्ञान के संदर्भ में भी देखें तो हमें इनका विस्तृत विवेचन करने में भी कोश से सहायता मिलती है।
कोश हमारे अभिव्यक्ति सामर्थ्य को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान देता है। वहीं व्याकरणिक इकाइयों के उचित प्रयोग, मानक वर्तनी, मानक उच्चारण आदि की जानकारी के स्तर पर भी देखें तो कोश जो है मुख्य स्रोत सिद्ध होता है। इसके अलावा एक ये पक्ष भी है कि भाषिक दक्षता हासिल करने में कोश हमारे लिए सहायक की भूमिका निभाता है। जब हम Kosh Nirman Ki Prakriya और उसके विभिन्न चरणों की तरफ बढ़ते हैं तो हमें ये लगता है कि कोश निर्माण की प्रक्रिया एक अत्यंत जटिल, दुरूह एवं लंबी प्रक्रिया है। आरंभ में इस कार्य के लिए बौद्धिक क्षमता, प्रशिक्षण और सिद्धांतों की आवश्यकता न समझते हुए इसे केवल परिश्रम का कार्य ही समझा जाता था, लेकिन समय के साथ-साथ कोश निर्माण कार्य के प्रति धारणा में बदलाव आया है, जिसके परिणाम स्वरूप हम ये कह सकते हैं कि शब्दकोश निर्माण एक मौलिक सृजन कार्य के रूप में देखा जाने लगा है। शब्दकोश निर्माण कार्य को सरल मानना Kosh Nirman Ki Prakriya का ठीक से आकलन करना नहीं होगा। लेकिन कतिपय विद्वानों का यह कहना है कि कोई भी अच्छे दो चार कोश उठाइए और नया कोश जो है तैयार किया जा सकता है। व्यावसायिक दृष्टि से देखें तो यह भले ही चाहे लाभ वाला प्रतीत हो, लेकिन भाषा की समृद्धि में इस प्रकार के प्रयासों का कोई उल्लेखनीय योगदान नहीं रह पाता है। मौलिक शब्दकोश निर्माण की प्रक्रिया में ज्ञान, प्रशिक्षण और सूझबूझ कौशल की वैज्ञानिक कार्य की भांति ही अनिवार्य मांग होती है। इसका कारण यह है कि कोश निर्माण की कला और विज्ञान दोनों का समावेश इसमें हमें मिलता है। यही Kosh Nirman Ki Prakriya का मुख्य अंग हम कह सकते हैं। Kosh Nirman Ki Prakriya में आरंभिक योजना प्रारूप से लेकर कोश प्रकाशित होने तक की लंबी प्रक्रिया है, जो अपने आप में काफ़ी श्रम साध्य है। इसमें समय भी काफ़ी लगता है और मुख्य बात यह भी रहती है कि बौद्धिक क्षमता की मांग भी बनी रहती है। विशेष बात यह भी है कि इन इस समय की कोई जो है हम ये कह सकते हैं सीमा नहीं रहती है। उदाहरण के लिए हम देखते हैं कि ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी जब तैयार की गई थी तो उसे तैयार करते समय लगभग 40 वर्ष का समय लग गया था, लेकिन अब आजकल कंप्यूटर की सहायता से समय बहुत कम हो चुका है और इसमें प्रक्रिया में कंप्यूटर की भी एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है। तो हम आज के अपने व्याख्यान में कंप्यूटर, इसको हम कहें Kosh Nirman Ki Prakriya पर बातचीत करेंगे, जिसे हम मुद्रित रूप में कोशों के निर्माण के संदर्भ में भी देखेंगे और इसके अलावा कंप्यूटर की क्या भूमिका रहती है कोश निर्माण प्रक्रिया में, इस पर भी हम विस्तार से चर्चा करेंगे।
कोश के प्रक्रिया के को जो है, जिस तरह से लंबी प्रक्रिया है, उसे हम अलग-अलग चरणों में अगर विभाजित करके ना देखें तो यह व्यवस्थित तरीके से कार्य संपन्न नहीं हो पाता है। इस प्रक्रिया को विभाजित करते समय हमें जिन चरणों से गुजरना पड़ता है, हम ये कह सकते हैं कि सबसे पहले हम कोश का जो है सामग्री संकलन और प्रविष्टि चयन का कार्य करते हैं और उसके बाद प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया से गुजरते हैं। प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया से गुजरने के साथ जो है शब्दों का जो अर्थ निर्धारण और व्याख्या संबंधी संपादन का भी काम किया जाता है। और इसके अलावा जो अंत में हम ये कह सकते हैं कि प्रेस कॉपी निर्माण और मुद्रण का कार्य जो है, ये भी Kosh Nirman Ki Prakriya का महत्वपूर्ण अंग है। Kosh Nirman Ki Prakriya के चरण एक की हम जब हम बात करते हैं कि जिसमें सामग्री संकलन और प्रविष्टि चयन किया जाता है, तो यह वह हम ये कह सकते हैं कि विशेष महत्व का कार्य है और इसे बड़ी गंभीरता से किया जाना होता है। प्रविष्टि चयन को हम सामग्री संकलन का ही भाग कह सकते हैं। इसमें सबसे पहले हमें जो है नीतिगत निर्णय लेने होते हैं। इसके अलावा हमें सामग्री संकलन को व्यवहारिक रूप देना होता है और इसके साथ ही शब्दानुक्रमणी बनानी होती है। जब हम नीतिगत निर्णय की बात करते हैं तो कोश के उद्देश्य और स्वरूप पर हमें विचार करना जरूरी होता है और इसके साथ ही सामग्री के स्रोत पर भी विचार अब आवश्यक रहता है। सामग्री संकलन प्रक्रिया में सबसे पहले हम प्रस्तावित कोश के उद्देश्य और स्वरूप पर ही विचार करते हैं, यानी आधार सामग्री के बारे में रूपरेखा और नीति का निर्धारण किया जाता है। जैसे कोश का प्रकार क्या होगा, कोश के निर्माण के मूल में कोशकार का उद्देश्य क्या है, कोश का प्रयोक्ता कौन होगा, कोश एक भाषी होगा, द्विभाषी होगा या फिर बहुभाषी। जब कोशकार इस प्रकार के नीतिगत निर्णय ले लेता है तो उसके लिए उसे यह भी विचार करना होता है कि प्रयोक्ताओं का स्तर क्या है। उनके स्तर पर विचार और विनिश्चय करके ही नीतिगत निर्णय को जो है अपनाने की आवश्यकता होती है। कोश के स्वरूप और प्रकार के साथ-साथ कोश के आकार की तरफ भी जो है कोशकार को ध्यान देना होता है कि कितने आकार का कोश बनाना है और उसमें किस तरह की और कितनी सामग्री का संकलन किया जाना है। ये सामग्री संकलन की प्रक्रिया के बाद जो है, जब हम सामग्री संकलन की ही बात करते हैं तो हमें यह भी विचार करना जरूर जरूरी है कि सामग्री का स्रोत क्या होगा, अर्थात कि वो किन स्रोतों से जो है हमें उपलब्ध हो पाएगी।
सामग्री के स्तर पर हम देखें तो हमें विभिन्न स्रोतों से सामग्री प्राप्त हो सकती है। इसमें लिखित भी स्वरूप स्रोत हो सकते हैं और मौखिक भी, प्रकाशित भी हो सकते हैं और अप्रकाशित भी, साहित्यिक भी हो सकते हैं और इसी तरह से गैर साहित्यिक स्रोत भी हो सकते हैं। वहीं हम ये भी कह सकते हैं कि कोश के स्रोत के रूप में हमें समकालीन सामग्री भी प्राप्त हो सकती है और दीर्घकालीन भी। पत्र पत्रिकाएं, तकनीकी या गैर तकनीकी सामग्री भी हमारे लिए कोश के सोर्स का काम करती है। जब हम इस तरह से सामग्री पर भी विचार कर लेते हैं तो हमें ये देखना होता है कि सामग्री संकलन को जो है किस तरह से व्यवहारिक रूप दिया जाए। व्यवहारिक रूप देने की प्रक्रिया में हम ये देखते हैं कि लिखित सामग्री का संकलन कैसे करना है और उसके अलावा वाचिक सामग्री का संकलन किस प्रकार से किया जाएगा। कोश तैयार करने के लिए सामग्री को लिखित भाषा या वाचिक भाषा के रूप में संकलित किया जा सकता है। उदाहरण के लिए किसी भाषा के प्राचीन काल या प्राचीन भाषा का कोश बनाने की अगर योजना बनाई जाए तो उसके लिए उपलब्ध साहित्य को प्रकाशित आस, उपलब्ध साहित्य की जो प्रकाशित सामग्री है या अप्रकाशित सामग्री उसका संकलन करना पड़ता है। ऐसे ही अगर हम ऐतिहासिक कोश बनाने पर विचार कर रहे हों तो हमें प्राचीनतम ग्रंथों से लेकर आधुनिक उपलब्ध पुस्तकों तक से जो है सामग्री को संकलित करना होता है। लिखित सामग्री संकलित करते समय हमें यह भी ध्यान में रखना चाहिए कि अगर हम प्रकाशित सामग्री का उपयोग कर रहे हैं तो वह उपलब्ध सर्वोत्तम संस्करण से ही ली जाए। अगर अच्छे संस्करण उपलब्ध नहीं है तो पाठालोचन के सिद्धांतों के अनुसार उसे संपादित कराने के पश्चात ही संकलन में शामिल किया जाना चाहिए। इससे गलतियों की संभावनाएं या आशंका हम ये कह सकते हैं कम हो जाती है। जहाँ तक वाचिक सामग्री के संकलन का संबंध है, इस मामले में विशेष सावधानी बरतने की जरूरत होती है। इस संदर्भ में सबसे पहले हमें भाषा और बोली के अंतर को भी ध्यान में रखना होता है और इस अंतर को ध्यान में रखते हुए क्षेत्र निर्धारित करने चाहिए। इसके लिए व्याकरण, रूप रचना या शब्द समूह की ओर भी ध्यान देना जरूरी होता है। इसके बाद वर्ग सूचकों से प्रश्न पूछकर सामग्री संकलन और जानकारी एकत्रित की जा सकती है। यह जानकारी निम्न, मध्यम, उच्च अर्थात तीनों वर्गों के सूचकों से एकत्रित की जानी चाहिए और वहाँ की सभ्यता, संस्कृति, व्यापार, रहन सहन, परिवेश आदि को ध्यान में रखते हुए इसका एकत्रीकरण किया जाना चाहिए।
इस तरह से जो है हम सामग्री संकलन प्रक्रिया को व्यवहारिक रूप दे सकते हैं और लिखित और वाचिक सामग्री का संकलन कर सकते हैं। जब हम सामग्री का संकलन का व्यवहारिक पक्ष भी के चरण से भी गुजर जाते हैं, तब हमें शब्दानुक्रमणी निर्माण का कार्य करना होता है। इसका अर्थ यह है कि सामग्री संकलन करने के बाद हम शब्दानुक्रम बनाएं, अर्थात संकलित शब्दों को वर्णक्रम से सूची निर्माण का काम हम करें। जैसा कि पहले अभी हमने उल्लेख किया है कि शब्दों का संकलन जो है किसी भी पुस्तक, साहित्यकार, कला, काल, धारा या साहित्य आदि में से किसी भी स्रोत से हो सकता है। इसलिए हमें यह जरूरी है कि अनुक्रमणी बनाने से पहले स्रोत ग्रंथ को शुरू से लेकर आखिर तक तसल्ली से पढ़ लेना चाहिए। मुद्रित पाठ में होने वाली अनेक रूपता, भाषा विशेष की लेखन पद्धति और प्रेस संबंधी गलतियों के कारण जो गड़बड़ होती है उससे बचने के लिए आवश्यक संशोधन भी कर लेने चाहिए। इसी तरह से हम अनुक्रमणी बनाने के बारे में सामान्य नियम जो देखते हैं वो यह है कि जिस भाषा या साहित्य की अनुक्रमणी बनाई जा रही है उसकी लघुत्तम इकाई यानी शब्द, रूप, उपसर्ग, प्रत्यय आदि जो है वो भी दिए जाएं। पारंपरिक रूप से देखते हैं तो इसे बनाने के लिए कार्ड पद्धति का प्रयोग किया जाता रहा है। वैसे अब इस कार्य में कंप्यूटर की सहायता ली जा रही है। कार्ड पद्धति के लिए कागज़ के कार्ड बनाकर प्रत्येक कार्ड पर सांकेतिक दृष्टि से एक एक शब्द, उपसर्ग, परसर्ग आदि लिख दिए जाते थे या फिर उन्हें टाइप कर लिया जाता था। कागज़ के इस कार्ड का आकार क्या हो, यह सूचना की मात्रा के आधार पर निर्भर करता है। कार्डों पर शब्द, उपसर्ग आदि लिखने या टाइप करने के साथ-साथ उस पर लिखित सामग्री का संदर्भ भी देना होता है, अर्थात किस स्रोत से वह सामग्री प्राप्त हुई है वह भी जानकारी कार्ड पर शामिल कर ली जाती है। यह प्रक्रिया पूरी होने के बाद जब पूरी सामग्री के कार्ड जो है संदर्भ भी देना होता है। पूरी सामग्री के कार्ड तैयार हो जाने पर उन्हें वर्ण क्रम से क्रमबद्ध किया जाता है। शब्दों आदि को वर्णक्रम के अनुसार क्रमबद्ध करने से शब्द विशेष की आवृत्ति का पता चल जाता है, यानी एक ही शब्द कितनी बारी जो है उसका कार्ड बन चुका है, अर्थात एक से अधिक कार्ड बन चुके हैं, तो वो सब भी एक जगह आ जाते हैं। तो उससे एक रूपता स्थापित करने में और सार्थक अर्थ को शामिल करने में कोश में हमें मदद मिलती है। जैसे हम देखें कि अलग-अलग स्रोत ग्रंथों से जो है किसी एक शब्द के जो है आठ दस हमें कार्ड बन चुके हैं और उन्हें जब हम वर्ण क्रम से व्यवस्थित करेंगे तो उस शब्द विशेष के सभी कार्ड जो है एक जगह आ जाएंगे। ऐसे में कोशकार जो है उनमें से बेहतर कार्ड को या उन सबको ध्यान में रखते हुए एक नई प्रविष्टि जो है तैयार करके बाकी सभी को छोड़ सकता है। इस तरह से प्रत्येक शब्द के अर्थ और उसके संदर्भों के साथ अलग-अलग लिखने से जो है शब्द क्रम जो है क्रमणिका तैयार हो जाती है। यही पद्धति जो है वाचिक भाषा से संकलित सामग्री के संदर्भ में भी अपनाई जाती है, अर्थात इसमें भी संदर्भ सहित जो है उल्लेख करना जरूरी हो जाता है। इससे कोशकार को सहायता मिलती है। कंप्यूटर की सहायता से भी शब्द क्रम जो है बनाने की प्रक्रिया जो है उस पर भी हम आगे विस्तार से बात करेंगे। पहले अब हम बात करते हैं आपको कोश के प्रविष्टि के भाग कितने होते हैं। कोश की प्रविष्टि को हम दो भागों में बांट सकते हैं, एक लेमा अर्थात शीर्ष शीर्ष भाग और दूसरा वर्णन भाग। इनमें से शीर्ष भाग जो है कोशीय इकाई से संबद्ध होता है, जिसके अंतर्गत जो है प्रविष्टि के अभिलक्षणों का विवरण शामिल किया जाता है। इस विवरण में शीर्ष शब्द, उच्चारण, व्याकरणिक सूचना आदि को शामिल करते हैं। ऐसे ही दूसरे भाग में देखें जो कोश प्रविष्टि का वर्णन भाग होता है उसमें प्रविष्ट शब्द को वर्णित किया जाता है। इसमें प्रविष्टि का अर्थ और संबंधित विवरण जो है शामिल किए जाते हैं। इसे हम व्याख्या भाग भी कह सकते हैं। प्रविष्टि की संरचना। जब हम प्रविष्टि की संरचना की बात करते हैं तो हमें ये जरूर उल्लेख करना है कि यह जो है अपने आप में एक महत्वपूर्ण चरण है, क्योंकि इसमें हम ये देखते हैं कि प्रविष्टि को किस रूपाकार में ढालना है। हम प्रविष्टि शब्द का मतलब यहाँ पर यह है कि कोश में शामिल जो है भाषिक इकाई कौन सी है। कोश में आमतौर पर सामान्य शब्दों को शामिल किया होता है और अगर कोई पारिभाषिक प्रवृत्ति का शब्द है तो उन्हें पारिभाषिक शब्द संग्रह या परिभाषा कोश जैसे शब्दावली या कोशों में स्थान देते हैं।
जब हम बात करते हैं इसकी संरचना की तो हमें ये भी देखना होता है कि इसमें क्या-क्या आना चाहिए। जैसे उदाहरण के लिए हम देखें तो शब्दों के मूल, उनके यौगिक रूप या सामान्य अर्थ और विशिष्ट अर्थ से युक्त जो पद हैं उनका उल्लेख होना चाहिए। इसी तरह से कुछ विशिष्ट अर्थ के वाचक पदबंध भी हो, हो सकते हैं। जैसे कुछ प्रयोग जिनके दूसरे शब्द अल, अलग से Hindi में नहीं आते हैं उनका भी उल्लेख किया जाना चाहिए। कोश की संरचना में धीरे धीरे जैसी पुनर् द्विरुक्तियाँ भी शामिल हैं, वहीं मार धाड़ जैसे समानार्थी द्विरुक्तियाँ भी शामिल होती हैं और सुख दुख जैसी विरोधी द्विरुक्तियाँ भी इसकी संरचना में शामिल हो सकती हैं। और ऐसा भी हो सकता है कि कम या अधिक को दर्शाने वाली द्विरुक्तियाँ भी शामिल की जाएं, जैसे उन्नीस इक्कीस। और अधिक कम वाली भी हम देखें तो दो एक बातें जैसे कह दिया जाता है व्यवहार में, तो इन्हें भी कोश की प्रविष्टि की, की संरचना में शामिल करना है। इसके साथ ही भाषा में शब्दों के अनेक रूप जैसे मिलते हैं उनका भी उल्लेख किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए अंग्रेजी के पेपर शब्द के समतुल्य कागज़ शब्द उपलब्ध है। यह तीन चार तरह से जो है लिखने की प्रवृत्ति रही है, जिसमें नुक्ता सहित जो है कागज़ लिखा जाएगा, वहीं नुक्ता विहीन जो है कागज शब्द है। इसके साथ ही देशज रूप जो है या इसका तद्भव रूप हम कह सकते हैं, बाद में जो विकसित हुआ हुआ रूप है वह है कागद या कागर। फिर कुछ ऐसे भी प्रसंगों में विशिष्ट अर्थ धारण करने वाले शब्द जो हैं उनको भी शामिल किया जाना अपेक्षित होता है, जैसे चलती रकम आदि। प्रत्येक धातु के साथ उसके संयुक्त धातु वाला रूप भी देना चाहिए और विशिष्ट रूप भी। उदाहरण के लिए कीजिए, कहिए जैसे शब्द हैं तो करिए शब्द जो है कीजिए के स्थान पर जो है हम इस्तेमाल में लाते हैं। करिए शब्द जो है मानक रूप नहीं है इसका। ऐसे ही आवृत्ति मूलक विशिष्ट प्रयोग भी हम इसकी संरचना में शामिल करते हैं और अनेक भाषाओं में पर, पर जो प्रचलित कूट मिश्रण से उस भाषा में गृहीत शब्द हैं उनको भी स्थान दिया जाता है, जैसे कोर्ट, रेडियो आदि। वहीं उपसर्ग प्रत्यय आदि का भी उल्लेख किया जाता है और इसके साथ ही परसर्ग, निपात या काखागा आदि अक्षर हों, मुहावरे, लोकोक्तियाँ हों या विशिष्ट प्रयोग आदि प्रविष्टियाँ भी जो हैं प्रविष्टि की संरचना के अंतर्गत शामिल होती है।
जब हम प्रविष्टि चयन की इस संरचना, प्रविष्टि चयन के पश्चात हम ये कह सकते हैं कि कोश में चुनी हुई सभी प्रविष्टियों को मुख्य प्रविष्टि के रूप में नहीं रखते हैं। इस बारे में कुछ बातों की तरफ हमें ध्यान रखना होता है। उदाहरण के लिए तिल, तिलकुट, तिल ताड़ या तिल का ताड़ बनाना, तिल भर का अंतर तथा तिलों में तेल ना होना, इस तरह की जो है जो पुनी चुनी हुई प्रविष्टियां हैं और मुहावरे लोकोक्ति, उनको विशिष्ट प्रयोग मुख्य प्रविष्टि के रूप में न रखकर मुख्य प्रविष्टि में ही शामिल किए जाएंगे। सिर्फ अंतिम तीन जो है उनको तिल के साथ देना होगा। अर्थात मुहावरों को तो तिल के साथ दे दिया, लेकिन तिलकुट जैसा शब्द अगर आ रहा है तो वो अलग से जो है शामिल किया जाएगा। यह कोशकार की अपनी नीति पर निर्भर करता है कि क्या वह एक ध्वन्यात्मक शब्द से बनने वाले सभी शब्दों को मुख्य प्रविष्टि में रखकर चल रहा है या उन्हें अलग-अलग प्रविष्टि का रूप दे रहा है। ऐसे ही हम ये भी देखते हैं कि अनेकार्थी शब्दों के लिए भी कोश में आमतौर पे एक प्रविष्टि होती है, जिसमें प्राय अनेकार्थक शब्दों के सभी अर्थों में उस शब्द की एक ही व्युत्पत्ति दी हुई होती है। साथ ही अर्थों में संबद्धता, किंतु कोई एक अर्थ जो है केंद्रीय होता है, उस ओर भी ध्यान देना होता है। उदाहरण के लिए पानी के शब्द है, उसके लिए जल, कांति, इज्जत अनेकार्थी शब्द है, किंतु जल अर्थ जो है केंद्रीय है। और हम देखें तो कई कोशकार समरूप शब्दों को एक अनेकार्थी शब्द मान लेते हैं और उन्हें कोश में एक प्रविष्टि के रूप में शामिल कर लेते हैं, जबकि वह एक प्रविष्टि नहीं होनी चाहिए। ऐसे में शब्द को अलग-अलग प्रविष्टियों के रूप में कोश में दे देना चाहिए और उसके ऊपर एक, दो, तीन आदि जो है संख्या की दृष्टि का उल्लेख करते हुए उनमें पार्थक्य स्थापित कर दिया जा सकता है। तो प्रविष्टि संरचना के ये कुछ पक्ष हैं जिन्हें ध्यान में रखना जरूरी है। अब हम बात कर, करते हैं चरण दो की। Kosh Nirman Ki Prakriya का जो है चरण दो के जो विविध पक्ष हैं उसमें हम प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया को शामिल करते हैं। प्रविष्टि संपादन भी अपने आप में सरल कार्य नहीं है, क्योंकि यह भी कई आयामों को लिए हुए है। इसमें जिन पक्षों की तरफ खास तौर पे ध्यान देना जरूरी होता है वे हैं क्रम निर्धारण, भाषा स्रोत, वर्तनी एवं उच्चारण, व्याकरण और व्युत्पत्ति आदि।
व्याकरण की जब हम बात करते हैं तो इसमें व्याकरणिक शब्द भेद को दर्शाना होता है। सबसे पहले इनमें से इस प्रक्रिया में बात करेंगे क्रम निर्धारण को लेकर। शब्दकोश निर्माण की प्रक्रिया में प्रविष्टियों का क्रम निर्धारण एक के लिए एक नियम अपनाना चाहिए। अगर किसी नियम के बिना शब्दकोश निर्माण किया जाता है तो शब्द क्रम संबंधी समस्या पैदा हो सकती है और कोश में शब्दों को खोजना मुश्किल हो जाएगा। रोमन लिपि में जो है लिपि क्रम के अनुरूप ए से जेड तक जो है शब्द रखे जाते हैं। देवनागरी लिपि में वर्णमाला क्रम को अपनाया जाता है, अर्थात स्वरों के रूप में अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ए, ओ और औ, और इसी तरह से व्यंजनों का जो निश्चित क्रम है उनको अपनाया जाता है। वैसे Hindi में शब्दों को वर्ण क्रम के अनुसार व्यवस्थित करना कुछ मुश्किल काम लगता है और ये मुश्किलें खास तौर पर जो अनुभव की जाती हैं वो है अनुस्वार अनुनासिक वाले शब्दों को लेकर, मात्राओं को लेकर, संयुक्त अक्षरों वाले शब्दों को लेकर और री वर्ण आदि के संदर्भ में। किंतु यदि क्रम व्यवस्था में इनके स्थान के बारे में थोड़ा समझ लिया जाए, थोड़ी जानकारी अच्छी तरह से हासिल कर ली जाए, तो सावधानी बरतते हुए हम इस मुश्किल से भी पार पा सकते हैं। Hindi वर्ण क्रम पर हम आगे कोश देखना के संदर्भ में विस्तार से चर्चा करेंगे। प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया का पहला चरण के रूप में हमने क्रम निर्धारण की बातचीत की। अब इसमें दूसरा चरण जो आता है वो है भाषा स्रोत को लेकर। भाषा स्रोत की जब हम बात करते हैं तो शब्द विशेष की प्रविष्टि करने के बाद उस भाषा का नाम दर्ज किया जाता है जिससे वह शब्द लिया गया है। Hindi में विभिन्न स्रोतों से शब्द आए हैं और उनका व्यवहार किया जाता है। इन्हें हम तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशी और संकर शब्दों की श्रेणी में वर्गीकृत करते हैं। संस्कृत से जो शब्द यथावत लिए गए हैं और व्यवहार में लाए जा रहे हैं, इस प्रकार के शब्दों को हम तत्सम शब्द कहते हैं। और जो थोड़े बहुत परिवर्तन के साथ व्यवहार में लाए जा रहे हैं संस्कृत के शब्द, उन्हें हम तद्भव शब्द कहते हैं। कोशों में तत्सम और तद्भव का भी एक तरह से उल्लेख करना चाहिए। देशज शब्द वे हैं जिनके स्रोत के बारे में कोई जानकारी नहीं है। इनका मूल रूप संस्कृत में भी हमें उपलब्ध नहीं होता है। इसका कारण ये हो सकता है कि अनेक बोलियों के प्रभाव से जो है ये शब्द गढ़े हो सकते हैं। उदाहरण के लिए हम देखें थप्पड़, झंझट, घोंसला, कटोरी, खिड़की, खिचड़ी, झुग्गी, लोटा आदि ऐसे देशज शब्द हैं जिनके हमें स्रोत के बारे में जानकारी नहीं है, इसलिए हम इस प्रकार के शब्दों को देशज की श्रेणी में रखते हैं।
देशज के अलावा विदेशी शब्द भी हमें हमारे भाषा में जो है उपलब्ध हैं। जैसे हम देखते हैं अरबी फारसी हो या फिर अंग्रेज़ी के शब्द आमतौर पर चलन में है। और विशेष बात यह भी है कि कुछ एक ऐसे शब्द हैं जो इन भाषाओं के अलावा भी विदेशी जो भाषाएं हैं वहाँ से लिए गए हैं। और ये भाषाएं हम ये कह सकते हैं चीनी हो, चाहे जापानी हो, पुर्तगाली हो, तुर्की हो, फ्रांसीसी हो। आ, इनके मैं कुछ उदाहरण आपको देना चाहूँगा। जैसे अरबी भाषा का ये शब्द हम लेते हैं किताब, कानून, गरीब आदि। फारसी का गुलाब, कागज़, गिरफ्तार। वहीं तुर्की से लिए गए शब्द हैं जैसे बावर्ची, चाकू, बारूद, कुली। चीनी भाषा का शब्द जो है हमें चाय, लीची, तूफान आदि, ये चीनी भाषा के ही स्रोत हैं। और जापानी भाषा का रिक्शा शब्द हमने लिया है। वहीं पुर्तगाली भाषा के शब्दों के रूप में हम बात कर सकते हैं तंबाकू, आलू, तौलिया, अचार आदि। वहीं फ्रांसीसी भाषा से हमने पुलिस, कूपन आदि शब्द भी लिए हैं। Hindi भाषा की ये हम विशेषता कह सकते हैं कि इसमें संकर शब्दों का भी प्रयोग देखने को मिलता है। संकर शब्द का अर्थ ये है कि दो विभिन्न स्रोतों से आए हुए शब्दों को मिलाकर नया शब्द बना देना। जैसे रेलगाड़ी शब्द को ही देखें तो रेलगाड़ी शब्द में रेल शब्द अंग्रेजी का है और गाड़ी Hindi का। इसी तरह से बीमा पॉलिसी शब्द जो है, बीमा अरबी का शब्द है, वहीं अंग्रेजी का जो है पॉलिसी शब्द है, और इन दोनों को मिलाकर जो नया संकर शब्द बना है वह बीमा पॉलिसी कहलाता है। कोश में हम भाषा स्रोत का जो उल्लेख करते हैं तो उसमें सांकेतिक शब्दावली का प्रयोग किया जाता है। सांकेतिक शब्दावली अर्थात सांकेतिक रूप में या संक्षिप्त रूप में हम ये कह सकते हैं शब्द का उल्लेख, उसके सोर्स का जो है भाषा का उल्लेख किया जाता है। जैसे संस्कृत के लिए स के ऊपर जो है अनुस्वार लगा देना, ऐसे ही अरबी के लिए अ लिख देना कोष्ठक में, या फिर फारसी के लिए फा और अंग्रेजी के लिए अ आदि संक्षिप्त रूप में लिखना जो है ये सांकेतिक शब्दावली का ही उदाहरण है। भाषा स्रोत के बाद हम कोश के संदर्भ में जो हमें विचार करना होता है प्रविष्टि संपादन करते समय, वह है वर्तनी को लेकर।
वर्तनी जो है कोश का मूल आधार होती है। इसकी शुद्धता ही कोश की अनिवार्य अपेक्षा है। शब्द के शुद्ध वर्तनी रूप की समझ और प्रयोग कोश पर ही निर्भर करती है। कोश में एक वर्तनी वाली इकाइयों को एक ही प्रविष्टि के रूप में रखा जाना चाहिए, लेकिन ऐसा भी देखा गया है कि कुछ ऐसे शब्द हैं जो अपनी प्रयोग बहुलता और क्षेत्रीय अंतर के कारण एक से अधिक वर्तनियों के रूप में प्रयुक्त होते नजर आते हैं। ऐसे में कोश बनाने वाले के लिए ये समस्या हो जाती है कि वो क्या करे। इसके समाधान के रूप में बेहतर ये रहता है कि उन वर्तनियों को मानक शब्द वर्तनी के साथ ही दे दिया जाए। जैसे हम देखते हैं कौवा शब्द जो है कोवा, कोवा को कोवा भी लिखने की जो है क्षेत्रीय प्रभाव के वजह से प्रवृत्ति नज़र आती है, लेकिन कोश में हम को आ जो है उसी प्रविष्टि में जो है को वा शब्द को भी शामिल करेंगे तो वह ज़्यादा अच्छा रहेगा। वह एक तरह से मानक शब्द वर्तनी के साथ उसके क्षेत्रीय रूप वाली वर्तनी का समावेश होगा। वैसे यह कोश बनाने वाले के द्वारा लिए गए अपने नीतिगत निर्णय पर निर्भर करता है कि वो शब्द विशेष की विभिन्न वर्तनियों को स्वतंत्र प्रविष्टियों के रूप में शामिल करना चाहता है या नहीं। ऐसे ही हम और देखें तो क्षेत्रीय प्रयोग के कारण भी व्यवहार में आने वाले जो कोवा शब्द है, कोवा में भी आधा वा और पूरा वा लगाकर लिखने की प्रवृत्ति है। नैया, नैया, या आधा और फिर या के साथ आ, आ की मात्रा। अब ऐसे देखिएगा तो आप जो है ये क्षेत्रीय प्रयोग के कारण जो है वर्तनी के स्तर पर अलग-अलग जो है हमें शब्द मिल रहा है। इस तरह के जो है जो प्रयोग हम ये कह सकते हैं, इसको कोशकार को छोड़ना चाहिए, इस ओर जो है ध्यान नहीं देना चाहिए और कोश में ऐसे शब्दों को स्थान नहीं देना चाहिए। इसी तरह से अंग्रेजी के जो आगत शब्द हैं और वो Hindi में अनुकूलित रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं, इन पर भी विचार करना जरूरी है। जैसे ट्रेजेडी, त्रासदी, टेक्निक, तकनीक, एकेडमी के लिए अकादमी शब्द है अनुकूलित रूप, वहीं कॉमेडी के लिए कामदी आदि। इसके हम समाधान की तरफ जब हम सोचते हैं तो इस प्रकार के आगत और अनुकूलित शब्दों के दोनों रूप जो हैं दे देने बेहतर रहते हैं। बिल्कुल एक ही अर्थ होने पर दूसरे में पहले को दे या देखें शब्द जो है, देखें शब्द की जो संक्षिप्ति आप कहिएगा, दे लिखकर शब्द को जो है जो ज़्यादा व्यवहार में आ रहा है उसमें उल्लेख कर देना चाहिए।
ऐसे ही ये भी देखा जाता है कि सन्यासी जैसा जो है शब्द जो है, जो अनुसार लगा के लिखा जाता है, उसके स्थान पर कहीं अगर किसी ने दो आधे ना लगाकर लिख दिया है तो वो गलत है। कोशकार को इस तरह की वर्तनी वाले शब्दों को कोश में स्थान नहीं देना चाहिए और अनुस्वार वाले शब्द रूप को ही स्थान देकर मानक वर्तनी एक तरह से हमें प्रयोग में लानी चाहिए। आ, इसका हम मुख्य रूप से यही कह सकते हैं कि कोशकार को ये ज़रूर ध्यान देना चाहिए कि मानक वर्तनी या शब्द का मानक रूप किस तरह का है, कैसे लिखा जाता है और वो क्षेत्रीय भेदों को हो की ओर ज़्यादा ध्यान ना दे और इस संदर्भ में अपने विवेक का इस्तेमाल करे। हाँ, ये बात अलग है कि वो अगर उनके कोष की नीति में ही इस तरह की व्यवस्था है तो उसे फिर इस पर जो है इस और भी ध्यान देना होता है। ऐसे ही प्रविष्टि संपादन की प्रक्रिया में हमें उच्चारण के स्तर पर भी ध्यान देना चाहिए। शब्द का प्रयोग करने के लिए ही नहीं बल्कि उनका संरक्षण करने और भाषा में एक रूपता बनाए रखने के लिए भी शब्दों का उच्चारण का हमें सही ज्ञान होना अनिवार्य है। कोशकार शब्द विशेष के मानक उच्चारण को अपने कोश में दर्शाने के लिए अलग-अलग स्रोतों से इस तरह के उच्चारण को प्रमाणित करते हैं। किसी भाषा के शब्दों में स्वर व्यंजनों का ठीक-ठीक उच्चारण, अक्षर विभाजन, बलाघात आदि को कोश में उच्चारण के अंतर्गत शामिल किया जाता है। जैसे हम देखें, यदि किसी भाषा में उच्चारण वर्तनी से अलग होता है तो वहाँ बलाघात अक्षर लोप की स्थिति महत्वपूर्ण हो जाती है। उदाहरण के लिए अंग्रेजी के प्रेजेंट शब्द का ही देखें, पी आर ई एस और ई एन टी बलाघात अलग तरह का है और पी आर ई और S E N T present और प्रेजेंट इनमें अंतर है और ये अंतर जो है बलाघात के कारण जो आता है उसी से जो है शब्द के स्तर पे हम देखें तो यह संज्ञा और क्रिया रूप के में हमें नजर आ जाता है। ऐसे ही सामान्य कोश में केवल एक प्रचलित मानक उच्चारण देना चाहिए, लेकिन उच्चारण कोश की जब हम बात करते हैं, अर्थात ये कोशों का एक प्रकार विशेष है जिसमें शब्दों के उच्चारण पर ही कोशकार केंद्रित करता है, तब उस स्थिति में कोशकार को अपनी नीति को ध्यान में रखते हुए क्षेत्रीय और समाज के स्तर पर जो अलग-अलग उच्चारण भी व्यवहार में लाए जा रहे हैं शब्दों के, उन उच्चारणों को भी अपने कोश में शामिल करना होता है।
कोशों में शब्दों के उच्चारण को दर्शाने के लिए हम विशेष प्रकार के चिन्हों का प्रयोग करते हैं। ये चिन्ह कोश के प्रारंभ में दे दिए जाते हैं ताकि कोश का इस्तेमाल करने वाले को उचित उच्चारण का जो है बोध हो सके। उच्चारण में अक्षर विभाजन को प्राय योजक चिन्हों या हाइफन की सहायता से दिखाया जाता है। इसी तरह से शब्द में बालाघात को अक्षर के पूर्व खड़ी या छोटी तिरछी रेखा से दर्शाया जाता है। प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया का हमारा अगला पक्ष जो बनता है वो है व्याकरणिक शब्द भेद को दर्शाना। व्याकरणिक शब्द भेद को दर्शाने में मुख्य बात यह है व्याकरण को लेकर। व्याकरण भाषा को अनुशासित और व्यवस्थित करती है। यही कारण है कि शब्दकोश निर्माण की प्रक्रिया में व्याकरण संबंधी भेद भेद को सावधानी से दर्शाया जाता है। इससे कोश प्रयोक्ता को शब्द विशेष के बारे में व्याकरणिक जानकारी मिल जाती है और कभी-कभी तो प्रयोक्ता विशेष तौर पर व्याकरणिक जानकारी प्राप्त करने के लिए ही कोश का प्रयोग करते हैं। कोश में व्याकरण संकेत जो है प्रविष्टियों के साथ दिए जाने चाहिए। जैसे हम देखें, कोश में व्याकरण संबंधी शब्द भेद को दिखाने के लिए एब्रीवेशंस या संक्षिप्त अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। जैसे अंग्रेजी में हम नाउन के लिए एन लिख देते हैं, एडजेक्टिव के लिए ए, वर्ब के लिए वी, एडवर्ब के लिए ए डी वी और इसी तरह से प्रेपोजिशन के लिए प्रेप पी आर ई पी आदि संक्षिप्त अक्षरों का प्रयोग किया जाता है। अंग्रेजी में ही हम देखते हैं तो कहीं नाउन के लिए जो है, नाउन अर्थात संज्ञा, संज्ञा स्त्रीलिंग और पुल्लिंग दोनों रूपों में है, तो वहाँ पर हम जो एम या एफ, फेमिनिन एंड मैस्कुलिन जो है, इस संदर्भ में भी हमें संक्षिप्ताक्षर प्रयोग में मिलते हैं। मुख्य बात ये रहती है कि कोशकार अपनी नीति के अनुसार इस तरह के संक्षिप्ताक्षर जो है निर्णय लेके चलता है। और आ, हम ये भी देखते हैं कि रोमन लिपि में प्राय संक्षिप्ताक्षर जो है इटैलिक फेस में जो है दिए जाते हैं और इनमें स्पष्टता के उद्देश्य से जो है व्याकरणिक संक्षिप्ताक्षरों के बाद फुल स्टॉप भी लगा दिया जाता है। ऐसे ही Hindi शब्दकोशों के संदर्भ में देखें व्याकरणिक शब्द भेद को दर्शाने के, तो वहाँ हम देखते हैं कि प्रविष्टियों के साथ जो है, जैसे संज्ञा के लिए स के ऊपर अनुस्वार लगा देना बिंदी, सर्वनाम के लिए सर्व लिख देना और क्रिया के लिए क्री, क्रिया विशेषण के लिए क्री वी, उपसर्ग के लिए उप या प्रत्यय के लिए प्र लिख देना भी पाया जाता है। और संज्ञा में भी हम वही बात है कि जहाँ स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के रूप में जो है लैंगिक भेद को दर्शा देते हैं, तो कोशकार की ये उस पर निर्भर करता है कि वो स्त्रीलिंग शब्द या पुल्लिंग जैसे शब्द जो है संक्षिप्ताक्षर रूप में लिख रहा है या नहीं। यही बात जो है हम क्रिया भेद के संदर्भ में भी देखते हैं, जहाँ पर क्रिया जो है हमें अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया के रूप में मिलती है, तो अक्री या सक्री लिखना है या खाली क्रिया ही लेंगे या कि और सकर्मक अकर्मक के अलावा द्विकर्मक क्रिया भी हमें मिलती है, तो वहाँ द्विक्र भी संक्षेप में लिख दिया जाता है। जहाँ तक भाववाचक संज्ञाओं की बात है, इस विषय में जैसे कोश निर्माण के अंतर्गत जो है व्याकरणिक संक्षिप्ताक्षर देने चाहिए, इसी तरह से विशेषणों, क्रिया विशेषणों के बारे में भी शब्दकोश में अधिक जानकारी देने की जरूरत और स्थान रहता है। जब हम पृष्ठ संपादन की प्रक्रिया पर बात कर रहे हैं, जहां कोशकार क्रम निर्धारण देख कर रहा है, भाषा के स्रोतों की जानकारी दे रहा है, वर्तनी और उच्चारण का उल्लेख कर रहा है और इसके साथ साथ वो व्याकरणिक शब्द भेद को भी दर्शा रहा है, तो एक और पक्ष भी रह जाता है, वह है व्युत्पत्ति। ये कोशकार के नीतिगत निर्णय पर निर्भर करता है कि क्या वो शब्द विशेष की व्युत्पत्ति को भी शामिल कर रहा है या नहीं। व्युत्पत्ति का अर्थ है विश्लेषण करके अर्थ का स्पष्टीकरण करना। Hindi के व्युत्पत्ति के पर्याय के रूप में हम विरुक्त या निर्वचन शब्द भी इस्तेमाल में लाते हैं। व्युत्पत्ति के में मूल शब्द का यथार्थ रूप, उसका मूल अर्थ देते हुए शब्द का पूरा परिचय जो है शामिल करते हैं। व्युत्पत्ति निश्चित करने का काम बड़ा जटिल और गंभीर है। इसके लिए कोशकार के स्तर पर गहन छानबीन और परिश्रम की आवश्यकता और अपेक्षा रहती है। कोश में शब्द विशेष की व्युत्पत्ति का उल्लेख करते समय किसी भाषा के मूल घटकों की जानकारी केवल मूल भाषा में ही ना देकर उसके विकास क्रम के दौरान बीच में विकसित हुई भाषाओं का भी उल्लेख करना चाहिए। जैसे Hindi में यदि कोई शब्द संस्कृत, पाली, प्राकृत और अपभ्रंश के माध्यम से आया है, तो जब हम शब्द विशेष की व्युत्पत्ति का उल्लेख करेंगे तो इन सभी भाषाओं का जो है में वह शब्द विशेष किस रूप में चलन में था उसका भी उल्लेख करना होगा। जैसे संस्कृत से कृष्ण शब्द आया, वह प्राकृत में कान हो गया और Hindi में कान्ह। ऐसे ही हम देखें किशन शब्द को। किशन शब्द संस्कृत के कृष्ण से तो आया है, लेकिन सीधा जो है वो अर्ध तत्सम रूप में किशन के रूप में इस्तेमाल में लाया जाता है, व्यवहार में हम उसको प्रयोग होते हुए देख सकते हैं। इसी तरह यदि किसी शब्द विशेष का अर्थ विकास हुआ हो तो कोशकार को उसका भी संकेत विकास की प्रत्येक सीढ़ी के साथ कोष्टक में अर्थ देकर करना चाहिए। इस तरह से कोश की जो है प्रासंगिकता बढ़ जाती है और कोश अद्यतन और सार्थक सिद्ध होता है और उसमें सभी जो है पक्ष शामिल होते हमें नजर आते हैं। Kosh Nirman Ki Prakriya के हमने दो चरणों की बातचीत की है, जिसमें से पहला सामग्री संकलन और प्रविष्टि चयन था और दूसरा प्रविष्टि संपादन प्रक्रिया के विविध पक्ष। अब हम बात करते हैं चरण तीन की। चरण तीन के अंतर्गत जो है हम प्रविष्टि के रूप में जो शब्द शामिल है उसका अर्थ निर्धारण और व्याख्या संबंधी संपादन प्रक्रिया के आयामों पर बातचीत करेंगे। कोश संकल्पना का मूल अर्थ जो है शब्द और अर्थ है, क्योंकि प्राय प्रयोक्ता अर्थ को जानने के लिए ही कोश का व्यवहार करते हैं, उसे उपयोग में लाते हैं। अर्थ ग्रहण की कठिनाई को हल करने के लिए कोश का निर्माण किया जाता है। यह कहना अनुचित ना होगा कि शब्द यदि शरीर है तो अर्थ उसकी आत्मा। शब्द की अर्थ व्याख्या करना कोशकार के लिए दायित्वपूर्ण, अत्यंत जटिल, श्रम साध्य और चुनौती भरा काम होता है। वास्तव में कोशकार प्रभावी कोश प्रयोक्ता को शब्द के विविध संदर्भों से जुड़े अर्थ उपलब्ध कराकर उसके भाषाई प्रयोग क्षमता और दक्षता में सहायक सिद्ध होता है। जब हम अर्थों की बात करते हैं तो अर्थ जो है कई प्रकार के हमें मिलते हैं। शब्द शक्ति के स्तर पे देखें तो अर्थ तीन प्रकार के हैं, जिन्हें हम वाच्यार्थ अर्थात अभिधार्थ, लक्ष्यार्थ और व्यंग्यार्थ कहते हैं। वहीं सामाजिक संदर्भ में शब्द का सामाजिक अर्थ, व्याकरण के आधार पर व्याकरणिक अर्थ और शैली के आधार पर शैलीगत अर्थ होता है। और क्षेत्रीयता के स्तर पर देखें तो हमें शब्द के क्षेत्रीय अर्थ भी शामिल मिलते हैं। अर्थ निर्धारण और उसकी व्याख्या से संबंधित जो है कई पद्धतियां रहती हैं और इसमें प्रविष्टि चयन का संपादन कार्य पूरा हो जाता है तो अर्थ व्याख्या की प्रक्रिया शुरू होती है। संपादन प्रक्रिया में जहां विभिन्न पद्धतियों का सहारा लिया जाता है, वहीं चित्र, आरेखों का प्रयोग करना, उद्धरण और समय का उल्लेख करना, संक्षिप्ताक्षर प्रयोग करना और संकेत चिन्ह प्रयोग करना आदि पक्ष भी शामिल होते हैं।
कोश निर्माण संबंधी मूलभूत नीति निर्णयों के आलोक में ही अर्थ का निर्धारण करना कोशकार का दायित्व बनता है। इसका अर्थ ये है कि कोशकार ये देखे कि उसका कोश निर्माण का उद्देश्य क्या है, उसका लक्ष्य वर्ग कौन सा है, इस प्रकार के जो नीतिगत निर्णय लिए गए हैं कोशकार यदि उनकी तरफ ध्यान देगा तो कोश में अर्थ निर्धारण में उसको सुविधा रहती है। इसके साथ ही कोशकार को कोश के आकार प्रकार की तरफ भी ध्यान देना होता है। यदि कोश छोटा है, बनाना है आकार में, तो उसमें जो मूल शब्द है सिर्फ उन्हीं के ही अर्थ लिया जाए, और यदि बड़ा कोश बनाना है तो उसमें हम जो है कोशकार उपसर्गों, प्रत्ययों, शब्दबंधों आदि के अर्थ आदि को भी शामिल कर सकता है। इसके अलावा कोशकार के लिए ये भी पक्ष जरूरी है कि वो ये देखे कि कोश का प्रकार कौन सा है। जैसे पारिभाषिक कोश की बात करें, अर्थात परिभाषा कोश और पारिभाषिक शब्द संग्रह, तो पारिभाषिक शब्द संग्रह में जहाँ पारिभाषिक शब्दावली का संग्रह मात्र होता है, वहीं परिभाषा कोश में शब्द विशेष की, पारिभाषिक शब्द विशेष की एक तरह से पूरी की पूरी परिभाषा दी हुई होती है, ताकि वह परिभाषा जो है के जरिए पूरी की पूरी संकल्पना की अभिव्यक्ति हो सके। वह परिभाषा जो है एक दो पंक्तियों में भी हो सकती है और उससे अधिक भी। परिभाषा कोश में एक तरह से हम ये कह सकते हैं कि कोई प्रविष्टि के जो है अर्थ व्याख्या का आधार जो है आकार तो रहेगा, लेकिन संकल्पना का स्पष्टीकरण करना भी मूलभूत उद्देश्य रहता है। अच्छा, ऐसे ही हम देखते हैं कि परिभाषा कोश में तो इन सब पक्षों को देखा गया, लेकिन सामान्य कोश इसके मुकाबले में जो है उनमें प्राय व्याख्या, प्रतिशब्द, परिचय तथा प्रयोग संबंधी अन्य सूचनाएं देकर भी हम कोशों के आकार को, प्रकार का जो आकार को बढ़ा सकते हैं या प्रकार को निर्धारित कर सकते हैं। कोश की सहायता से कोश प्रयोक्ता को ज्ञात शब्दों के ज्ञात अर्थों के अलावा संदर्भ और प्रसंग के अनुसार सूक्ष्म एवं गहन अर्थों की भी जानकारी मिल जाती है। शब्द के अर्थ की स्पष्टता के लिए कोशकार उसके अर्थ क्षेत्र से जुड़े अन्य शब्दों की भी उससे तुलना करता है और अर्थ को स्पष्ट करने के लिए वह दृष्टांत वाक्यों और संदर्भों का भी प्रयोग कर सकता है, ताकि कोश का इस्तेमाल करने वाला जो है उसको शब्द विशेष का अर्थ संदर्भ जो है स्पष्ट हो जाए। इसी तरह से पर्याय, विलोम या संबद्ध शब्दों के द्वारा भी शब्द विशेष के उचित अर्थ क्षेत्र से साक्षात कराने का काम कोशकार कर सकता है।
कोशकार को शब्द के अर्थ में आए अर्थ संकोच या अर्थ विस्तार के रूप में जो अर्थ परिवर्तन नजर आता है, उन स्थितियों को भी ध्यान में रखकर शब्द के अर्थ का निर्धारण करना चाहिए। कोश में अर्थ देने की जो है प्राय दो पद्धतियां अपनाई जाती हैं। प्रथम, शब्द, पदबंध, वाक्य और परिभाषा देकर शब्द के अर्थ को प्रस्तुत करना, और दूसरी पद्धति है समानार्थी, पर्याय, आंशिक, शैलीय या क्षेत्रीय आदि अर्थ व्याख्या को अपनाकर शब्द में निहित अर्थ को प्रस्तुत कर देना। कोशकार चित्रों और आरेखों का भी इस्तेमाल करके अर्थ के स्पष्टीकरण और निर्धारण में सहायता लेता है और इन चित्रों और आरेखों का प्रयोग करके एक तरह से जो है वो कोश में अर्थ का पूरक का काम करता है, क्योंकि चित्र और आरेख कम शब्दों में अर्थात चित्र रूप में ही बहुत कुछ कहने की क्षमता रखते हैं। अपरिचित अथवा विलुप्त प्राय शब्दों, विषयों और अवधारणाओं की शब्दावली के अर्थ स्पष्टीकरण में आरेख या चित्र आदि सहायक होते हैं, लेकिन इनके प्रयोग के प्रति भी सावधानी बरतने की आवश्यकता होती है, क्योंकि परिचित शब्दों के लिए चित्र आरेख कोश को अनावश्यक विस्तार दे सकते हैं। और हम ये देखते हैं कि इंसाइक्लोपीडिया या विश्वकोशों में इस प्रकार के चित्रों और आरेखों का जो है खास तौर पे व्यापक रूप से इस्तेमाल में लाया जाते हैं। ऐसे ही कोशकार को प्रविष्टि में जो है उद्धरण और समय का भी उल्लेख करना होता है और इसमें वो ज़रूरत को ज़रूर ध्यान में रखें। उदाहरण, वाक्यांश और मुहावरे देने का चलन भी हमें देखने को मिलता है। और अगर कोशकार को लगता है कि इससे जो है शब्द का अर्थ जो है स्पष्ट हो सकता है तो वो इन चीज़ों को भी शामिल करता है। और अर्थ निर्धारण और व्याख्या संबंधी प्रक्रिया में जो हम ये कह सकते हैं कि संक्षिप्ताक्षरों अर्थात एब्रीवेशंस और संकेत चिन्हों का भी प्रयोग किया जाता है। इन चिन्हों आदि का कोश निर्माण में खास महत्व होता है, क्योंकि कम जगह में ही बहुत कुछ शामिल कर लेना, बहुत अधिक ज्ञान का समावेश कर लेना ये संभव होता है। और कोश के आकार पर भी इनके प्रयोग का प्रभाव पड़ता है, क्योंकि कम आकार में बहुत कुछ जो है कह पाना संभव बन बन जाता है। लेकिन ये जरूर है कि कोशकार इस तरह की जो है जानकारी वो कोश के आरंभ में जरूर दे दे। आज हमने कोश की प्रक्रिया के विभिन्न चरणों पर बातचीत की है। ये तीन चरणों पर अब हम बात कर चुके हैं। इसके चौथे चरण पर हम अगले व्याख्यान में बात करेंगे। आ, ये तीन चरण हमारे जो रहे हैं वे हैं सामग्री संकलन और प्रविष्टि चयन। इसके बाद जो है आ, हम इस स्थिति में रहे हैं कि प्रविष्टि की संपादन प्रक्रिया में क्या-क्या पक्ष शामिल होते हैं, जैसे क्रम निर्धारण करना, भाषा स्रोत की जानकारी देना, वर्तनी और उच्चारण का उल्लेख करना और इसके साथ-साथ व्याकरणिक शब्द भेद को दर्शाना और व्युत्पत्ति आदि को शामिल करना। वहीं कोश निर्माण प्रक्रिया के तीसरे चरण के अंतर्गत हमने अर्थ निर्धारण और व्याख्या संबंधी संपादन प्रक्रिया के जो विभिन्न आयाम हैं उनको शामिल किया है। इन आयामों में हम देखते हैं कि अर्थ देने की जो है विभिन्न पद्धतियों का प्रयोग किया जाता है कोश निर्माण में, और इसमें हम चित्रों, आरेखों का प्रयोग, उद्धरण और समय का उल्लेख जैसे पक्ष भी शामिल हैं। वहीं संक्षिप्ताक्षरों और संकेत चिन्हों का प्रयोग भी चरण तीन के अंतर्गत ही शामिल होता है। प्रविष्टि चयन के चौथे चरण के बारे में, अर्थात इसमें जो है हम प्रेस कॉपी निर्माण और मुद्रण का कार्य किया जाता है, इस पर हम अपने अगले व्याख्यान में बातचीत करेंगे और साथ ही अगले व्याख्यान में हम इस पक्ष पर भी विचार करेंगे कि Kosh Nirman Ki Prakriya में कंप्यूटर की क्या भूमिका होती है।
जी,
मैं इन्हीं शब्दों के साथ जो अपने व्याख्यान को
समापन करेंगे।
जी
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सर। और दोस्तों, ये था हमारा आज का कार्यक्रम। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
नमस्कार।